तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग 12th क्लास के उर्दू का Subjective क्वेश्चन करने वाले हैं। जी हाँ, 12th क्लास का ऑल चैप्टर कंप्लीट करा देने के बाद आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि अब हर एक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव और Subjective करवाइए। तो फाइनली आप लोग के कमेंट के बेस पर मैं लेकर आ गई हूँ। हालांकि मैं आप लोग को ऑलरेडी 9 चैप्टर तक यानी कि 9 चैप्टर तक ऑब्जेक्टिव और Subjective कराकर स्टॉप की थी, ठीक है, और 10वां चैप्टर के बाद से जितना भी चैप्टर था वो बचा हुआ था। तो आज के इस वीडियो में हम लोग 10वें चैप्टर का ही Subjective क्वेश्चन करने वाले हैं। जी हाँ, अब आप लोग कहेंगे कि सिर्फ Subjective क्वेश्चन, तो फिर ऑब्जेक्टिव का क्या होगा, आप ऑब्जेक्टिव क्यों नहीं करा रही हैं? तो सुनिए, ऑब्जेक्टिव इसलिए नहीं करा रही हूँ ना मैं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव मैं लाइव कराऊंगी। जी हाँ, जितना भी चैप्टर है 12th क्लास के उर्दू में, ऑल चैप्टर का चैप्टर वाइज में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइव क्लास के माध्यम से कराऊंगी और वहाँ पर लाइव आप लोग आंसर दे पाएंगे और मैं आप लोगों के आंसर को देख पाऊंगी, सवाल जवाब लाइव होगा, ठीक है। तो जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो लाइव होगा, ठीक है, टेंशन फ्री रहिए। बहुत जल्द मैं स्टार्ट भी करने वाली हूँ हर एक चैप्टर का, चैप्टर 1 2 3 इस तरह करके ऑल चैप्टर का ऑब्जेक्टिव होगा, ठीक है। और जितना भी Subjective क्वेश्चन, जैसे कि आज के इस वीडियो में हम लोग Subjective यानी कि रिटन क्वेश्चन करने वाले हैं, लिखने वाला, तो रिटन जो क्वेश्चन होगा ना वो अपलोडेड वीडियो के माध्यम से मिलेगा, यानी कि ये अपलोडेड वीडियो है, ठीक है। तो अपलोडेड वीडियो में मैं आप, आप लोगों को क्या करा दूंगी, Subjective क्वेश्चन यानी कि रिटन टाइप क्वेश्चन करा दूंगी। तो आज के इस वीडियो में चैप्टर नंबर 10 का नाम है ibrahim saqqah। 12th क्लास के उर्दू के 10वें चैप्टर का नाम क्या है, ibrahim saqqah, जिसके राइटर हैं यानी कि मुसन्निफ वो है salam bin razzaq। तो इस चैप्टर का टोटल Subjective क्वेश्चन यानी कि जितना भी रिटन क्वेश्चन है आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं। तो आप लोग एकदम तैयार हो जाइए चैप्टर नंबर 10 का सारा Subjective क्वेश्चन यानी कि रिटन क्वेश्चन करने के लिए, ठीक है। और उसके बाद से बहुत जल्द मैं ऑब्जेक्टिव का भी स्टार्ट कर दूंगी चैप्टर नंबर 1 से। बस जैसे ही स्टार्ट होगा तो आप लोग कम्युनिटी देखते रहिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे तो नोटिफिकेशन अपने आप ही पहुंच जाएगा। कम्युनिटी में देखते रहेंगे कि कितना मतलब डेट बता दिया जाएगा, जब भी लाइव होगा ना आप लोगों को डेट बता दिया जाएगा, टाइमिंग भी बता दिया जाएगा। बस आप लोग कम्युनिटी चेक करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब रखना ज़रूरी होता है, ठीक है, तभी तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। तो अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें, अगर पहले से सब्सक्राइब करके रखे हुए तो इस वीडियो को दूसरों तक भी पहुंचा दे ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि Subjective तो स्टार्ट हो चुका है, ठीक है, फिर से, और बहुत जल्द ऑब्जेक्टिव भी स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। एक और ज़रूरी बात मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहती हूँ इसी के साथ कि जिस दिन आप लोगों का एग्ज़ाम होगा, 12th क्लास के उर्दू का जिस दिन भी एग्ज़ाम हो, उसके जस्ट एक महीना पहले मेरा एक ऐसा वीडियो अपलोड होगा जिसमें 4-5 उर्दू का एक ऐसा आंसर तैयार करके मैं आप लोगों को दूंगी कि क्वेश्चन जो भी आप लोगों के एग्जाम में पूछे आंसर वही होगा। मतलब क्वेश्चन कोई भी हो आंसर वही लिख कर आएंगे तो आप लोग को नंबर मिल जाएगा। इतना ज़बरदस्त और धांसू वीडियो अपलोड होगा, ठीक है ना। उसमें ऐस-, ऐ-, ऐसा आंसर 4-5 आंसर तैयार करके दूंगी कि क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में कोई भी पूछे आंसर वही लिख कर आएंगे, आप लोगों को नंबर मिल जाएगा।
ठीक है, तो सोचिए कितना इंपॉर्टेंट वीडियो है वो आप लोगों के लिए। तो इसीलिए पहले से ही आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन ऑन करके रखें, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों के मन में एक और सवाल क्रिएट हो रहा होगा। अब आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि ये हर एक चैप्टर का Subjective Question देखना क्या ज़रूरी है, डायरेक्ट वो मैम का वीडियो अपलोड होगा, हम लोग जस्ट एग्ज़ाम के एक महीना पहले वही वीडियो देख लेंगे और कोई भी क्वेश्चन पूछेगा धड़ाधड़ हम लोग वही लिख कर चले आएंगे। तो आप लोग बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ एक बार फिर कि वो वीडियो में मैं जो कुछ भी समझाऊंगी, वो जब भी वीडियो अपलोड होगा और जो भी आंसर बताऊंगी वो आप लोगों को तभी समझ में आएगा जब आप हर चैप्टर का जितना भी Subjective Question मैं आप लोगों को करा रही हूँ वो आप लोग किए हो तब। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आप लोग हर चैप्टर का Subjective Question कर लें। चैप्टर नंबर वन से लेकर नाइन तक तो अपलोड हो चुका है। I hope आप लोग Subjective Question वन से लेकर नाइन तक तो कर ही चुके होंगे। टेन आज के इस वीडियो में कर लेंगे, इलेवन ट्वेल्व इस तरह हर एक चैप्टर का करा दे रही हूँ, आप लोग कर लीजिए। और उसके बाद से वो वीडियो देखेंगे, एकदम ज़बरदस्त हो जाएंगे आप लोग, एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे। और मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ, जब तक मैं हूँ ना, उर्दू में आप लोगों को एक परसेंट भी टेंशन नहीं लेने दूँगी। ठीक है, आप लोगों को उर्दू में टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। तो चलिए फटाफट आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और I hope आप लोग वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिए होंगे। जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करें ताकि सभी लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके कि बहुत जल्द Objective Question का लाइव होने वाला है, ताकि सभी लोग पहले से ही रेडी रहें, बी रेडी Objective Question के लिए, प्लस उस एक वीडियो के लिए जो आप लोग के एग्ज़ाम के जस्ट एक महीना पहले अपलोड होने वाला है। आप उस वीडियो को ऑलराउंडर कह सकते हैं क्योंकि सभी क्वेश्चन का वो ऑलराउंडर है। क्वेश्चन कोई भी आंसर वही होगा जो मैं उस एक वीडियो में बताऊंगी। ठीक है, तो आप लोग भी बी रेडी रहिएगा और दूसरों तक वीडियो को पहुंचा दीजिए ताकि सभी लोगों को पता चल सके और वो भी पहले से ही रेडी रहे ऑब्जेक्टिव के लिए, सभी चीज़ों के लिए। और प्लस मैं आप लोगों को Subjective Question तो करा ही रही हूँ, तो हर एक चैप्टर का Subjective Question करना है, एक भी चैप्टर आप लोगों को छोड़ना नहीं है। ठीक है, इसी तरह हर एक चैप्टर का मैं Subjective Question का वीडियो अपलोड करूँगी और हर एक चैप्टर का Subjective Question करना है। ठीक है, so now without any delay let's go to start. हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का question answer मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, मतलब कि इस तरह के क्वेश्चन का आंसर एक ही लाइन में हो जाता है, मुख्तसर तरीन सवालात है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला सवाल मैं पढ़ती हूँ और आप लोग भी सुनिएगा और ख़ुद से भी पढ़ने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि साथ साथ में प्रैक्टिस भी हो जाएगा। salam bin razzaq को किस साल साहित्य अकेडमी इनाम से नवाजा गया? तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दो तीन बार पूछा गया आप लोग के एग्जाम में, तो याद रखिएगा दो हज़ार चार में। अब ज़रूरी नहीं है कि ये Subjective में पूछे, ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछ सकता है कि salam bin razzaq को किस साल साहित्य अकेडमी इनाम से नवाजा गया, दो हज़ार चार में, ये ऑब्जेक्टिव में पूछा गया था, इसीलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ। दूसरा सवाल देखिए, और मैं बड़ा कर दे रही हूँ। जी हाँ, दूसरा सवाल, दूसरा सवाल लिख रहा है कि किन दो ज़ुबानों के अदब से salam bin razzaq का अदबी ताल्लुक़ है? तो ये दो ज़ुबानों से ताल्लुक़ रखते थे, हिंदी और मराठी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फटाफट। salam bin razzaq के तीन अफसानों के नाम लिखिए। तो कोई भी तीन अफसाना का नाम आप लोगों को लिख देना है और मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई तो बहुत सारे इनके अफसाने के नाम आप लोगों को बताई भी हूँ। तो देखिए सबसे पहले तो लिख दीजिए ibrahim saqqah, जो कि salam bin razzaq का ये खुद का अफसाना है, जो कि आप लोग पढ़े भी हैं। और उसके बाद से नंगी दोपहर का सिपाही, ये दूसरा अफसाना, और तीसरा अफसाना यानी कि कहानी का नाम है शिकस्ता बूतों के दरमियान। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर कि किरदार सास, यानी कि यहाँ पर चार अफसानों के उन्वानात और उनके लिखने वालों के नाम लिखना है। चार अफसाना यानी कि कहानी का नाम लिखना है और साथ साथ में अफसाना निगार यानी कि उस अफसाना के लिखने वाले का नाम भी लिखना है। तो देखिए लाजवंती है जो कि राजेंद्र सिंह बेदी द्वारा लिखा गया था। दूसरा दे दिया गया है यहाँ पर कालू भंगी जो कि कृष्णचंद्र द्वारा लिखा गया है। प्रॉमिस जिलानी बानो और ibrahim saqqah, ये salam bin razzaq द्वारा लिखा गया है। तो ये चार कोई भी अफसाना और उसके अफसाना निगार यानी कि लिखने वाला का नाम बता देना है। अब ज़रूरी नहीं है कि यही चार आप लोगों के मन में आप लोगों के हिसाब से जो अच्छा लगे अफसाना और अफसाना निगार का नाम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात। ठीक है, मुख्तसर सवालात यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चन का आंसर या तो पाँच लाइन में, मतलब ज़्यादातर पाँच ही लाइन में इस तरह के क्वेश्चन का आंसर लिखा जाता है, नहीं तो तीन लाइन में भी लिख सकते हैं, लेकिन पाँच लाइन में आप लिखने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, देखिए सबसे पहला सवाल कि ibrahim saqqah की तालीम कहाँ तक हुई थी। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, पूछा गया है आप लोगों के एग्ज़ाम में बहुत बार। ठीक है, और यहाँ तक कि मैं जब 12th क्लास का एग्ज़ाम दी थी ना तो ये क्वेश्चन पूछा था, तो इसीलिए ये क्वेश्चन हमें याद रहता है। चलिए तो इसका आंसर देख लेते हैं। ये आप लोग जानते भी होंगे, चैप्टर में पढ़ाई हूँ, ibrahim saqqah की तालीम चौथी क्लास तक थी, लेकिन देखिए लिखा किस तरह गया है, शब्दों को पकड़ने की कोशिश कीजिएगा कि किस तरह लिखेंगे आप लोग लफ्ज़ों को सजाकर। ठीक है, तो देखें यहाँ पर लिखा गया है जवाब में कि ibrahim saqqah धोरन गांव में सभी गांव वालों को पानी पिलाता था। अफसाना निगार की पोस्टिंग हाल ही में, हाल में ही उसी गांव के स्कूल में उस्ताद की हैसियत से हुई थी। अफसाना निगार यानी कि ibrahim saqqah नाम के चैप्टर के जो राइटर हैं, ठीक है, salam bin razzaq, उनकी पोस्टिंग हाल में ही उसी गांव के स्कूल में उस्ताद की हैसियत से हुई थी। उनके पास भी ibrahim saqqah पानी लेकर पहुंच गया। सच पूछिए तो ibrahim saqqah पूरे गांव का इकलौता साकी था, यानी कि पानी पिलाया करता था, और शायरी का ज़ौक़ भी रखता था, मगर तालीम के बारे में दरियाफ्त करने पर उसने बताया कि वह चौथी दर्जा पास है। यहाँ पर देखें कितने लास्ट में बताया गया है कि हाँ ibrahim saqqah क्या है, चौथी क्लास तक पढ़ा है, उसकी तालीम चौथी क्लास तक हुई है, लेकिन इसी चीज़ को देख सकते हैं आप लोग चार लाइन में लिख दिया गया है। इसी तरह आप लोगों को लफ्ज़ों को पकड़ कर लिखना है ताकि चार पांच लाइन में आंसर हो जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। दूसरा सवाल है कि ibrahim saqqah किससे मोहब्बत करता था। बहुत ही आसान क्वेश्चन, आप लोगों को आंसर पता भी होगा। और देखिए यहाँ पर जवाब लिखा है कि ibrahim saqqah बेदार खां देशमुख की बेटी से मोहब्बत करता था। जी नहीं, यहाँ पर बेटी नहीं होगा बल्कि बहन होगा। मैं आप लोगों को पढ़ाई भी हूँ, कभी-कभी बुक या फिर गाइड में गलत आंसर टाइप कर देता है। इस तरह से गलती जो है ना लगभग होती ही रहती है बुक या फिर गाइड में, गलत टाइपिंग भी हो जाता है। तो आप लोगों को इस पर ध्यान नहीं देना है, गाइड पर पूरा हंड्रेड परसेंट विश्वास नहीं कर लेना है। जो मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ ना, ibrahim saqqah चैप्टर मैं आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, हर एक चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ। तो जो मैं आप लोगों को कंटेंट प्रोवाइड कर चुकी हूँ वो हंड्रेड परसेंट खरा है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट वहाँ पर बताई हूँ, ठीक है। और आप लोग पढ़े होंगे ibrahim saqqah नाम का चैप्टर, तो आप लोगों को पता होगा कि बेदार खां देशमुख की बेटी नहीं बल्कि बहन थी जिसे ibrahim saqqah मोहब्बत करता था, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग चैप्टर को सबसे पहले पढ़ ले, वहाँ पर आप लोग को सच्चाई पता चल जाएगी, वहाँ पर हंड्रेड परसेंट करेक्ट आप लोग को नॉलेज मिलेगा, ठीक है। और तब आप लोग अगर गाइड भी पढ़ते हैं ना तो उसमें गलत लिखा रहेगा तो आप लोग अपने हिसाब से उसको ठीक कर सकते हैं, आप लोग पहचान सकते हैं हाँ कि यहाँ पर गा-, गलत गाइड में लिखा गया है, ठीक है। तो बेदार खां देशमुख की बहन से ibrahim saqqah मोहब्बत करता था और बेदार खां देशमुख चूँकि समाज का एक दबंग आदमी था और ibrahim saqqah एक मामूली भिश्ती था जो घर घर पानी भरता फिरता था, इसीलिए वो अपनी मोहब्बत का इजहार नहीं कर सकता था। और बेदार खां देशमुख की बेटी भी ibrahim saqqah से इसी कदर प्यार, उसी कदर प्यार करती थी, मगर वह भी बाप के बाप नहीं, बेटी भी नहीं होगा, यहाँ पर बहन होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या रहेगा, बेदार खां देशमुख की बहन भी ibrahim saqqah से उसी कदर प्यार करती थी जिस तरह ibrahim saqqah बेदार खां देशमुख की बहन से करता था। लेकिन बेदार खां देशमुख की बहन जो है ना अपनी भाई के डर से खामोश रहती थी, वो भी मतलब अपने मोहब्बत का इजहार नहीं कर पा रही थी अपने भाई के सामने, क्योंकि वो अपने भाई से भी डरती थी। ये पूरी कहानी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, बता चुकी हूँ, आप लोग जानते होंगे। और अगर आप लोग जानते हैं तो आप लोग इससे लंबा चौड़ा, ये तीन ही लाइन में लिखा गया है ना, आप लोग चार पाँच छः लाइन में लिख सकते हैं खुद से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा सवाल है कि इस अफसाने में किस गांव का किस्सा बयान किया गया है। ये तो मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में ही बताई कि इस अफसाने में धोरन गांव का किस्सा बयान किया गया है, जहां अफसाना निगार एक मुअल्लिम की हैसियत से पढ़ाते थे और नौकरी ज्वाइन करने के दूसरे दिन ही उनकी मुलाकात ibrahim saqqah से हुई थी। धोरन गांव जो है ना वो बहुत ही पिछड़ा गांव था, जहां ना बिजली थी ना नल का पानी था, कोई इंतज़ाम नहीं था और इसी वजह से एक इंसान को मुकर्रर कर दिया गया था सभी लोगों को पानी पिलाने के लिए। उसका काम ही था सभी लोगों को पानी पिलाना और इस इंसान का नाम था क्या, ibrahim saqqah। जी हाँ, उस इंसान का नाम ibrahim saqqah ही रहता है और जो कि इस कहानी का मरकज़ी किरदार है, ठीक है। तो ये आप लोग ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह ये वन बाई वन करके लिखा है इसी तरह आप लोग लिखेंगे, आप लोग खुद से ही लफ्ज़ों को सजा कर लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि जिस तरह ये लिखा गया उसी तरह लिखेंगे। अगर आंसर आप लोग को पता है, पूरी कहानी जानते हैं तो खुद से भी लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, चार नंबर सवाल, अब्दुर्रब और अब्दुल्ला भैंसा कौन था, ये भी मैं आप लोगों को बताई हूँ। अब्दुर्रब जो थे ना, वो धोरन गांव के स्कूल के हेडमास्टर थे और अब्दुल्ला भैंसा सरपंच का लड़का था। बस इतना ही लिख देंगे तो हो जाएगा आंसर। अब इतना लंबा चौड़ा पढ़ने की क्या ज़रूरत है, लिखने की क्या ज़रूरत है। लेकिन हाँ, अगर आप लोग चाहते हैं कि हाँ इसी तरह जिस तरह आंसर लिखा गया है लिख लें तो कोई दिक्कत नहीं है, वही तो बात लिखा गया है। अब्दुल रब धोरन गाँव के स्कूल के हेडमास्टर थे। ये उस वक्त की बात है जब अफसाना निगार इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल बनकर धोरन गाँव गए थे और स्कूल का मुआयना कर रहे थे, उसी वक्त की बात है। और पच्चीस साल पहले और पच्चीस साल जो भी मैं आप लोग को कहानी बताई वही लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मेन इसका फोकस किस चीज़ पर था, इस सवाल का पूछने का जो उद्देश्य था वो ये था कि अब्दुल रब और अब्दुल्ला भैंसा कौन था। तो आप लोग यूँ मतलब यूँ कह सकते हैं कि अब्दुल्ला अब्दुर्रब जो है ना धोरन गांव के एक स्कूल का हेडमास्टर था और अब्दुल्ला भैंसा सरपंच का लड़का था। बस इतना ही लिख देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आंसर आप लोगों का इतना से काम चल जाएगा, ठीक है। पाँच नंबर सवाल कि अफसाना ibrahim saqqah के खालिक कौन है और यह किस मजमुए से अख़ज़ किया गया है, यानी कि अफसाना ibrahim saqqah जो है ना इसके लिखने वाले कौन हैं और इसको किस किताब से मतलब लिया गया है। तो अफसाना ibrahim saqqah के खालिक यानी कि लिखने वाले हैं salam bin razzaq, अफसाना निगार यही हैं और salam bin razzaq महाराष्ट्र सूबा के रहने वाले हैं और यह कहानी वहीं के समाजी पस मंज़र में है, महाराष्ट्र की ही कहानी है ये। और यह अफसाना salam bin razzaq के मजमुए शिकस्ता बूतों के दरमियान से माखूज़ है। यह समाज के कमज़ोर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की कहानी है, ठीक है। तो ये मजमुआ है, कहानी का एक किताब है शिकस्ता बूतों के दरमियान, इसी से ibrahim saqqah नाम का अफसाना लिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आंसर तो आप लोग को पता चल ही गया होगा। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, जिसका आप लोगों को आंसर या तो एक पेज नहीं तो डेढ़ पेज में देना रहता है। तो चलिए इसको भी देख लेते हैं। पहला सवाल है कि ibrahim saqqah के मरकज़ी किरदार का सरापा बयान कीजिए। ibrahim saqqah जो कहानी है, इस कहानी का जो मेन कैरेक्टर है उसके बारे में आप लोग को बताना है। तो जवाब में लंबा चौड़ा तो लिखा ही रहेगा, आप लोगों को पता होगा। तो आप लोग चाहें तो जिस तरह लिखा है लाइन बाई लाइन उस तरह लिख सकते हैं, नहीं तो आप लोग पूरी कहानी जानते हैं। ibrahim saqqah जो मरकज़ी किरदार है उसके बारे में आप लोग हर एक चीज़ जानते हैं, मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ तो अपने हिसाब से भी लिख सकते हैं। तो देखिए जवाब देख लेते हैं, ये अपने हिसाब से क्या लिखा है। जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर निसाब अफसाना ibrahim saqqah salam bin razzaq का एक बेहतरीन अफसाना है। इस अफसाने में अफसाने का उन्वान ibrahim saqqah ही अफसाने का मरकज़ी किरदार भी है, यानी कि इस अफसाने का जो उन्वान है, टाइटल ibrahim saqqah, ibrahim saqqah ही अफसाने का मरकज़ी किरदार है, ये बताया गया है। और बाकी सारे वाक़ात जो है ना, वाक़ात और किरदार इसी के इसी किरदार के इर्द गिर्द घूमते नज़र आते हैं। ibrahim saqqah इस कहानी का मरकज़ी किरदार है, मेन कैरेक्टर है, और बाकी जितने भी वाक़ात है, घटन घटना है और किरदार है, जितने भी कैरेक्टर है, वो ibrahim saqqah मेन कैरेक्टर के इर्द गिर्द घूमते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। इस कहानी में धोरन गांव में ibrahim saqqah भिश्ती का काम करता था, यानी कि वो एक साकी था, पानी पिलाया करता था सभी लोगों को, और उस गांव का एक वाहिद भिश्ती है जो पूरे गांव के लोगों को पानी पिलाता है, मतलब वही अकेले पानी पिलाता है। यहाँ तक कि पानी भरने के लिए शेख साहब के यहाँ भी आता है। और इस किरदार की तराश खराश में अफसाना निगार ने फ़नी चाबुकदस्ती का मुजाहरा किया है। ठीक है, ibrahim saqqah एक मामूली शक्ल और सीरत का इंसान है और मुआशी लिहाज से नहायत गरीब भी है। salam bin razzaq के एक मामूली और आम इंसान ibrahim saqqah को अपने अफसाने का मरकज़ी किरदार बनाकर उसके ज़िंदगी के मसाइब, तकालीफ और महरूमियों और हसरतों को हमारे सामने लाकर रख दिया है। ये लंबा चौड़ा जो है ना, किसके बारे में बताया जा रहा है? सिर्फ़ और सिर्फ ibrahim saqqah के बारे में बताया जा रहा है। ibrahim saqqah एक खुददार और मेहनतकश इंसान है, वो किसी के टुकड़ों पर पलने वाला नहीं है, खुद से मेहनत करके और पैसा कमा कर खाने वाला इंसान है। तो ये लंबा चौड़ा जो भी मैं आप लोगों को ibrahim saqqah के बारे में बताई हूँ वो आप लोग खुद से लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह लिखा गया आंसर इसी तरह लिखेंगे। बस यहाँ से आप लोग को लफ्ज़ों को पकड़ना है कि अंदाज़ क्या है लिखने का और लफ्ज़ों को किस तरह से सजा कर लिखा गया है। इस तरह से आप लोग खुद से भी लफ्ज़ों को सजा कर लिख सकते हैं। बस मैं आप लोग मतलब ये question answer Subjective question का कराने का उद्देश्य मेरा यही है कि आप लोग सीख सकें कि लफ्ज़ों को सजा कर किस तरह किस अंदाज़ में लिखा जाता है आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखते हैं। अफसाना ibrahim saqqah की पेश नज़र salam bin razzaq की जज्बात निगारी पर रोशनी डालिए। अफसाना जो है ibrahim saqqah, इसको पेश नज़र रख कर salam bin razzaq की जज्बात निगारी, मतलब वो किस तरह के जज्बात को अपने अफसाने में उभारते हैं और अब अब अफसाना ibrahim saqqah में किस तरह के जज्बात को उभारने की कोशिश की है, किस तरह के जज्बात पर रोशनी डाले हैं, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए, ज़ेर नज़र ज़ेर नज़र अफसाना ibrahim saqqah salam bin razzaq का एक जज्बाती अफसाना भी कहा जा सकता है। इस अफसाने में salam bin razzaq ने जज्बात निगारी पर पूरी तवज्जो दी है। अफसाना के मरकज़ी किरदार अफसान ibrahim saqqah जो है, अफसाने के मरकज़ी किरदार ibrahim saqqah की तरास खरास जिस अंदाज़ से अफसाना निगार ने किया है, इससे अफसाना निगार के जज्बात निगारी की सलाहियत का इजहार होता है। मतलब जिस तरीके से salam bin razzaq ने अफसाने का जो मरकज़ी किरदार है ibrahim saqqah, उसकी तरास खरास को जिस अंदाज़ में लिखा है ना, जिस अंदाज़ में उभारा है, इससे पता चल जा रहा है कि अफसाना निगार की जज्बात निगारी कैसी है। ठीक है, इस कहानी में एक भिश्ती का वाक़या इस तरह बयान किया गया है कि जो बेबज़ाहिर अपने किरदार के एतबार से एक आम और मामूली आदमी नज़र आता है, मगर उसकी शख्सियत के अंदर जिस किस्म के काबिल तवज्जो ख़ास और गैर मामूली खसूसियत पोशीदा है जो तय दर तर नज़र आती है और उन पर एक से एक उन पर से एक के बाद एक तह खोलने और उसके साथ ही उसकी ज़िंदगी के अंजाम की पेशकश में salam bin razzaq ने बेपनाह तख्लीकी सलाहियत का मुज़ाहरा किया है। बिल्कुल मामूली शक्ल और सीरत का या गरीब भिश्ती अपनी ज़िंदगी की तकालीफ, महरूमियों और उसकी हसरतों से अच्छी तरह वाकिफ़ है। या वह फ़ितरतन खुददार और मेहनती है, वह किसी के रहम व करम और दूसरे के टुकड़ों पर जीना नहीं चाहता। ये तमाम बातें कहानी के रावी की की मार्फत की मार्फत कई वाक़ात और उसके किरदार के मुख्तसर मुकालमों के ज़रिए इस अफ़साने में उम्दा फ़नकारी के साथ बयान किया बयान हुए हैं। किसी को चाहने और चाहे जाने की खुद उस एक मिनट रुक जाएं। किसी को चाहने और चाहे जाने की खुद उस किरदार की अंदरूनी और पोशीदा एहसासात की ईमाई और उसके इश्क के अलमनाक अंजाम की ड्रामाई पेशकश में salam bin razzaq ने जज्बात निगारी की कमाल का मुज़ाहरा किया है। ये मैं आप लोगों को दूसरे क्वेश्चन का आंसर पूरा पढ़ कर ही मैं आप लोगों को बता दी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि ibrahim saqqah की मौत किन हालात में हुई, तफसील से बयान कीजिए। ibrahim saqqah की लास्ट में मौत हो जाती है। फिल्म देखे होंगे ना, लास्ट में हीरो हीरोइन की मौत हो जाती है, उसी तरह की ये कहानी है, बहुत ही इमोशनल रुला देने वाली। तो उसी तरह का ये कहानी रहता है, आप लोग जानते भी होंगे। तो लास्ट में बताना है कि हीरो की किस तरह मौत हो जाती है, ibrahim saqqah की किस तरह मौत हो जाती है। जवाब में लिखा है, आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जिस तरह ये लिखा है उसी तरह लिखेंगे। वैसे मैं आप लोगों को पढ़ कर बता दे रही हूँ। ibrahim saqqah की मौत अजीब व गरीब हालात में हुई। देखें यहाँ पर बताई नहीं गया है कि ibrahim saqqah की मौत किस तरह हुई, लेकिन क्वेश्चन का आंसर लिखने की स्टार्टिंग आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से, किस अंदाज में स्टार्टिंग किया गया है आंसर लिखना है। इसी तरह आप लोगों को भी स्टार्टिंग करना है। ibrahim saqqah की मौत अजीब व गरीब हालत में हुई। पहली बात तो यह कि वह बेदार खां देशमुख की बहन से इश्क करता था और गुर्बत की वजह से अपने इश्क के इजहार की जरात नहीं रखता था, चूँकि बेदार खां देशमुख का दबंग और मगरूर किस्म का आदमी था। ठीक है, ibrahim saqqah जो था वो एक गरीब था और गरीबी की वजह से वो अपने इश्क का इजहार बेदार खां देशमुख के सामने नहीं करता था, क्योंकि बेदार खां देशमुख दबंग और मगरूब मगरूर किस्म का आदमी था। यहाँ तक कि उसकी बहन भी ibrahim saqqah से इश्क करती थी, लेकिन उसमें लेकिन उसमें भी इजहार की ज़रायत नहीं थी। यानी कि उसकी बहन भी जो है ना, वो भी मतलब डरती थी अपने भाई से, वो भी नहीं वो मतलब वो भी मतलब चाह रही थी कि हम बोल दें, लेकिन डर की वजह से अपने भाई से नहीं बोल पा रही थी। ठीक है, एक दिन अचानक सुना गया कि बेदार खां देशमुख के यहाँ रात में चोर घुस आया था, लेकिन चोर पकड़ा नहीं जा सका, मौका देखकर भाग गया। फिर दो तीन दिन के बाद मालूम हुआ कि बेदार खां देशमुख की बहन ने खुदकुशी कर लिया। रात ही में जनाजा उठाया गया और दफन के लिए कब्रिस्तान ले गए। यानी कि बेदार खां देशमुख को समझ में आ गया रहता है कि मेरी शादी जो है ना ibrahim saqqah से नहीं हो पाएगी, और इसी वजह से बेदार खां देशमुख की बहन जो है वो खुदकुशी कर लेती है और रात में ही जनाजा उठाया जाता है उसका और दफन करने के लिए लोग कब्रिस्तान में लेकर जाते हैं। और ibrahim saqqah भी उतनी मतलब तेज़ हवाएं चलती है और उतनी रात को तबीयत ख़राब भी रहता है ibrahim saqqah का, लेकिन फिर भी वो कब्रिस्तान में जाता है मिट्टी डालने के लिए किसको, किसके ऊपर? जब बेदार खां देशमुख की बहन की मौत हो गई रहती तो उसको दफन करने के लिए लेकर जाते हैं ना, तो साथ में उतनी रात को ibrahim saqqah भी जाता है, ठीक है। ibrahim saqqah रात की तारीकी में चादर ओढ़कर शेख जी से मिला और इस हालत में कि बुखार से कांप रहा था और उसके पूरे जिस्म पर लर्ज़तारी था और उसने एक मिट्टी, एक मुट्ठी मिट्टी शेख जी के हवाले किया, ठीक है। शेख जी किसको बोला जा रहा है? शेख जी बोला जा रहा है salam bin razzaq को, यानी कि राइटर को बोला जा रहा है। तो वो बेदार खां देशमुख की बहन की कब्र पर मेरी तरफ से डाल दीजिएगा। कौन बोलता है? ibrahim saqqah बोलता है राइटर को एक मुट्ठी मिट्टी देते हुए बोलता है कि मेरे तरफ से ये मिट्टी जो है ना कब्र, कब्र के ऊपर डाल दीजिएगा। इधर जनाजा में शामिल लोग सरगोशियाँ कर रहे थे और बेदार खां की बहन ने खुदकुशी नहीं की थी बल्कि उसका कत्ल कर दिया गया था। यानी कि जितने भी लोग थे वो ये मतलब चारों तरफ शोर मचा रहे थे कि हाँ बेदार खां देशमुख की जो बहन है वो खुदकुशी नहीं की थी बल्कि उसका कत्ल कर दिया गया था। ये बहुत सारे अफवाह फैल जाते हैं, गांव के लोग जो है ना अफवाह फैला देते हैं, ठीक है। ये सारी बात हुई थी और उसके बाद से फिर तीसरे दिन यह खबर मिली कि बेदार खां देशमुख की बहन की कब्र पर कोई आदमी बेहोश पड़ा हुआ था, ठीक है। सवेरे में सवेरे में लोगों की भीड़ लग गई। देखा गया तो ibrahim saqqah की लाश कब्र से लगी हुई पड़ी थी और इस तरह ibrahim saqqah किरदार अपने इल्मिया अंजाम को पहुंच गया। यानी कि बेदार खां देशमुख की बहन की तो मौत हो जाती है, रात को दफनाने के लिए बेचारा ibrahim saqqah उतनी उसकी तबीयत ख़राब हो जाती है, लेकिन फिर भी काली कंबल ओढ़े हुए जाता है और एक मुट्ठी मिट्टी जो है ना वो देता है राइटर को कि लीजिए मेरे तरफ से डाल दीजिए। हीरोइन की तो मौत हो जाती है और उसके अगले दिन ही क्या होता है, फिर तीसरे दिन, तीसरे दिन यहाँ पर लिखा गया है, जबकि अगले दिन ही हो जाता है ibrahim saqqah की मौत, ठीक है। रात भर इतनी ठंड में जो है ना हीरोइन की कब्र पर वो जो है ना हीरो यानी कि ibrahim saqqah लेटा रहता है, मतलब कब्र के साथ ही वो भी बैठा रहता है और ठंड की वजह से उसकी रात में मौत हो जाती है। तो सुबह में सभी लोग उठकर देखते हैं और भीड़ लगाए रहते हैं और जाकर राइटर देखते हैं तो ibrahim saqqah ही पड़ा रहता है, मतलब उसकी लाश पड़ी रहती है हीरोइन के कब्र के ऊपर। तो ये बहुत ही दर्दनाक लास्ट का कहानी का जो एंड होता है ना, बहुत ही दर्दनाक, इमोशनल कर देने वाला होता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा और ये ऐसा आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चार नंबर सवाल है कि समाज के एक मामूली फ़र्द को मरकज़ी किरदार बनाकर salam bin razzaq ने कारी को अंदर से झिझोर दिया है, इस कौल की वजाहत कीजिए। यहाँ पर बताना है कि समाज के एक मामूली फ़र्द को, समाज के एक मामूली इंसान को मरकज़ी किरदार बनाकर salam bin razzaq जो है ना कारी को यानी कि पढ़ने वाले को अंदर से झिझोर दिया है। जी हाँ, इस कहानी को पढ़कर आदमी लास्ट में इमोशनल हो जा रहा है, इसी दर्दनाक लास्ट में मौत होती है ना, कहानी का दिन होता है कि आदमी अंदर से कांप जाता है, ठीक है। तो अंदर से कारी को झिझोर दिया है salam bin razzaq ने, तो इसी की वजाहत करना है, मैं आप, आप लोगों को खुलासा लिखना है, इसके बारे में आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो चलिए देखिए जवाब में लिखा है, आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हम लोग ज़रा शब्दों को पकड़ने की कोशिश करते हैं। अफसाना ibrahim saqqah salam bin razzaq का एक ऐसा अफसाना है जिसका मौजू मौजूदा समाज में राइज नाहमवारी है। चुनांचा हिंदुस्तान को आज़ाद हुए निस्फ़ सदी से ज़्यादा का अरसा हो गुज़र चुका है, लेकिन समाजी नाहमवारी, ज़ात पात, छुआछूत, गरीब अमीर अभी तक तमाम तर फितना समानियों के साथ मौजूद है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि अभी भी समाज में भेदभाव होता है, ऊंच नीच को लेकर, छुआछूत को लेकर, जात पात को लेकर, ठीक है। और ऊंच नीच के भेदभाव की वजह से ही तो हीरो हीरोइन की मौत हो जाती है, ibrahim saqqah और बेदार खां देशमुख की बहन की मौत हो जाती है। आज भी कोई निचले तबके का इंसान ऊंचे तबके के इंसान के साथ मोहब्बत जैसे अपने पाकीज़ा रिश्ते का इजहार नहीं कर सकता है, ठीक है। वही बात लिखा गया है लंबा चौड़ा। चलिए फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं। आप लोग चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं, लेकिन हम बहुत ही लंबा वीडियो बन जाएगा, इसी वजह से मैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर आती हूँ फटाफट। अफसाना ibrahim saqqah के वहदत तासिर पर एक नोट लिखिए। ज़ेर निसाब अफसाना ibrahim saqqah salam bin razzaq का एक ऐसा अफसाना है जिसमें शुरू से आखिर तक वहदत तासिर मौजूद है। इस अफसाने में वाक़ात का बयान बहुत खूबी के साथ हुआ है, इनमें रब्त व तसलसल भी मौजूद है। हर वाक़या एक दूसरे के साथ कड़ी की तरह जुड़ा हुआ है। बाज़ औक़ात ऐसा महसूस होता है कि हम अफसाना नहीं पढ़ रहे हैं बल्कि किसी ड्रामे का मंज़र देख रहे हैं। अफसाने की इब्तदाई ड्रामाई अंदाज़ में होती है और आखिर में जनाजा को कब्रिस्तान ले जाते वक्त का मंज़र तो चलता फिरता ड्रामा ही है। किरदारों के ज़रिए जो मकालमे अदा हुए हैं वह इंतहाई सादा और रवां है। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए आगे भी लिखा गया है यहाँ पर, यह कहानी ibrahim saqqah की तरह ही सादा तकनीक में है और शेख साहब की हाफ़िज़ और रियायतों में यह कहानी उभरती है। गोया फ्लैशबैक यानी कि फ्लैशबैक, यहाँ पर फ्लैशबैक तकनीक का इस्तेमाल हुआ है, यानी कि 25 साल पहले और 25 साल बाद की कहानी। वही लंबा चौड़ा आप लोग को लिख देना है, पूरा कहानी तो आप लोग जानते ही हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल के ऊपर आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि salam bin razzaq के अफसानों अफसानवी ज़ुबान पर तबसरा कीजिए, यानी कि salam bin razzaq अपनी कहानी को जब लिखते हैं अफसाने को, तो वो किस तरह के ज़ुबान का इस्तेमाल करते हैं ये आप लोगों को बताना है, मतलब उनकी ज़ुबान कैसी है, ज़ुबान दराजी। तो देखिए जवाब में लिखा गया है, पेश नज़र अफसाना ibrahim saqqah salam bin razzaq के अफसानवी मजमुआ शिकस्ता बूतों के दरमियान से माखूज़ है। ये समाज के कमज़ोर तबका से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की कहानी है। अफसाना निगार काबिल मुबारकबाद हैं कि गुम हुए पेशे और और मिटती हुई ज़िंदगियों की सांसों की डोर को अपने अफसाने में जमा करके उन्होंने एक बड़ा तहज़ीबी फ़रीज़ा अंजाम दिया है। सलाम की यह कहानी अपनी ज़ुबान, उसलूब और हैयत के एतबार से भी एक उम्दा कहानी के ज़ुमरे में आती है, यानी कि salam bin razzaq की जो कहानी है वो ज़ुबान, उसलूब और हैयत के एतबार से एक काफ़ी उम्दा कहानी के ज़ुमरे में आती है। कहानी के किरदार के ज़रिए जो मुकालमे अदा होते हैं वह सादा और आम फ़हम है, यानी कि जो ज़ुबान यूज़ करते हैं ना salam bin razzaq अपनी कहानी में, वो बिल्कुल सादा और आम फ़हम होती है, यानी कि सभी को समझ में आ जाने वाली ज़ुबान, ठीक है। ibrahim saqqah के ज़रिए जो मुकालमे अदा हुए हैं वह ख़ास उसी तबके की ज़ुबान में है जो उसके किरदार को ज़्यादा हकीकी बना देते हैं। उस कहानी का मौजू गरचा बहुत नया नहीं है, लेकिन अफसाना निगार ने उसको जिस खूबसूरती से बरता है, सलाम की ज़ुबान उस मौजू को भी ताज़ा और पर, और पुरकशिश बना देती है। ज़ुबान और तकनीक दोनों लिहाज से ये अफसाना निगारी की फ़नकारी का उम्दा नमूना है। ठीक है, मतलब कि ibrahim saqqah जब ज़ुबान यूज़ करते हैं तो जो किरदार होता है ना, लगता है कि उसी की वो ज़ुबान है, उसी की वो भाषा है, इस तरह के ज़ुबान का यूज़ करते हैं अपने कहानी में। तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को तारीफ़ कर देना है किसकी, salam bin razzaq की अफसानवी ज़ुबान की। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है class 12th के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 10 है ibrahim saqqah, इस चैप्टर के टोटल रिटन क्वेश्चन कंप्लीट। ठीक है, जितना भी Subjective questions था वो मैं आप लोगों को वन बाई वन करके करा दी। आई होप आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में भी आया होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। ठीक है, चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।